है। आज हम लोग देखिए सहायक पाठ का जो है सहायक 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 पाठ में आप लोग जैसे कि देख सकते हैं कि इसमें है आ, जो जो देखिए जाँच अभी जारी है, ममता कालिया द्वारा रचित कहानी है। इसके प्रमुख पात्र जो है अपर्णा। अपर्णा के चरित्र चित्रण का वर्णन कीजिए। या आए ऐसे आए आप लोगों को क्वेश्चन, जाँच अभी जारी है कहानी के प्रमुख पात्र अपर्णा का चरित्र चित्रण कीजिए, तो दोनों आएगा तो एक ही आंसर आप लोगों को लिखना है। तो देखिए जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि आंसर मैंने इस प्रकार लिखा है कि जाँच अभी जारी है, जारी है कहानी का लेखिका ममता कालिया कालिया जी हैं, यहाँ पे की हो गया। इस कहानी में स्त्री के संघर्ष को दर्शाया गया है। अपर्णा के चरित्र की विशेषता, अब अपर्णा का क्या क्या चरित्र का विशेषता है। पहला जो पॉइंट है आप लोग भी देखे होंगे कि महत्वाकांक्षी नारी अपर्णा जो है, अपर्णा जाँच अभी जारी में जा, जारी है कहानी का की प्रमुख पात्र। इसके अंदर महत्वाकांक्षा कूट कूट कर भरी हुई है। वह जीवन में कुछ विशेष करना चाहती, इसलिए वह डिग्री वर्मा वर्मा, वर्मा कॉलेज का जो था कॉलेज की लेक्चरर के पद को छोड़ कर बैंक में, मतलब क्या क्या महत्वाकांक्षी थी कि वो ऐसे लेक्चरर में उनका नौकरी हो गया था, जॉब हो गया था, लेकिन उसको छोड़ करके वो क्या की बैंक में जाकर के काम करने लगी, ज्वाइन करती आ, करती है। आ, उसके विचार कॉलेज में बात कुछ करने की संभाव संभावना ना करने के बराबर है। वह घिसा पिटा जीवन जीने की आदि नहीं, वो सोचती का घिसा पिटा जीवन नहीं जिएँगे तो खुशी से, नहीं तो नहीं, तो इसीलिए वो देख कर्तव्य कर्तव्य परायता। अपर्णा एक कर्तव्य परायण नारी है, उसे अपने कार्य में से बहुत लगाव है। बैंक में जहाँ फांकेबाजी एवं कार्य संस्कृति का अभाव देखने को मिलता है, अपर्णा अपवाद थी। वह अपना कार्य नियत से नियम रूप से कर अपने ग्राहक को संतुष्ट करके उसे मृदुल व्यवहार कर आत्मसंतोष का अनुभव करती थी। वो उनका जो कर्तव्य था वो कर्तव्य का पालन करती थी। ऐसा नहीं कि वो आ, कि, किसी काम को छोड़ती थी, वो काम को समय पर करते रहती थी और जितने भी ग्राहक आते थे सबको खुश कर देती थी, उसे संतुष्ट कर देती और उसे मीठे वचन से बात करती थी। तो इतना लिखिएगा तो हो जाएगा। उसके बाद देखिए है ईमानदारी। ईमानदारी बैंक जहां भ्रष्टाचार के केंद्र बने हैं, बिना रिश्वत के कोई काम नहीं होते हैं, बिना पैसे के लेन देन के चपरासी के से लेकर मैनेजर तक कोई काम करने वाला नहीं है। जहां कमीशन का आ, गोरख धंधा चलता है वहां अपर्णा ईमानदारी से काम करती है। इस ईमानदारी और सहजता के साथ काम करना अपर्णा को क्या है बहुत ही पसंद है। उसके बाद देखिए इसमें और भी लिख सकते हैं आप लोग।
कराई अपना अपर्णा अधिकारियों की हेप दृष्टि का शिकार हो जाती है। चल चरित्रवान, अपर्णा एक चरित्रवान नारी नारी है। उसके अनुसार चरित्र की मनुष्य का सबसे बड़ा धर्म है। जहां अधिकारी वर्ग वर्ग अनुकंपा और कृपा दृष्टि पाने के लिए लोगों लोग नीचे और नग्नता के निम्न स्तर पर उतरते हैं, वहीं कीचड़ में रहते हुए भी अपर्णा कमल की तरह निष्कलंक है। मिस्टर खन्ना और सिन्हा उसके ऊपर डोरे डालते हैं पर वह उन्हें घास नहीं डालती। तो उससे पता चलता है कि वो क्या है, अपर्णा एक चरित्रवान नारी है। तो इस तरह हम लोग लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए आदर्श संतान और आज्ञाकारी, वो देखिए इसके साथ साथ ही वो क्या थी, ये अपर्णा एक आदर्श संतान थी। देखिए अपर्णा के अंदर मातृप्रीत भक्ति कूट कूट कर भरी हुई है। वह अपने माता पिता की परम सेविका है, वह आदर्श पुत्री है। अपने आ, अपने किसी भी काम से वह अपने माता पिता के सिर को नत नहीं होने देती। वह ऐसा कोई बात नहीं करती जिससे उसके बूढ़े माता पिता को ठेस पहुंचे। ठीक है, इतना लिखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे थोड़ा लिख सकते हैं। देखिए पिता को मानसिक आघात लगे उसके ऊपर बैठे जांच आयोग के बारे में भी उसने चर्चा नहीं करती करती कि उन्हें मानसिक कष्ट पहुंचे। वो देखिए ऐसे तो उस पर झूठा आरोप लगा करके केस लगाया गया था, जांच बैठाया गया था, तो उससे भी किसी प्रकार के उसके माता पिता को ठेस ना पहुंचे उसके लिए भी वो क्या करती है, अपने माता पिता को नहीं बताती है कि उस पर जांच बैठाई गई है और उस पर कार्रवाई हो रही है, क्योंकि वो क्या थी, आ, वो अपराध नहीं की थी। किंतु मिस्टर सिन्हा और खन्ना ने उसे क्या किया था, झूठे झूठे आरोपों में फंसा दिया था। देखिए उसके बाद स्वाभिमानी, अपर्णा एक स्वाभिमानी लड़की है। स्वाभिमान उसके अंदर कूट कूट कर भरा है। वह दैन्य की भाषा नहीं जानती। वह अपने किसी भी अधिकारी के समक्ष नहीं गिड़गिड़ाती, बल्कि अदम्य साहस से अपना लड़ाई स्वयं लड़ती है। वह संघर्षशील है। उसे ना दैम्यन और ना पलायन से सुक्ति मार्ग पर विश्वास है। उसे है कि जो होगा उसी को देख करके वो कार्य करेगी। जुझारू एवं साहसी। अब देखिए अपर्णा का एक जुझारू प्रवृत्ति की नारी है, है। वह अपने चरित्र को निष्कलंक रखना चाहती है। वह बैंक बैंक से कुनाम और बेईमानी का चरित्र प्रमाण पत्र लेकर नहीं जाना चाहती। नहीं तो वो होता तो उस पर जांच छोड़ा लगा लगा था, बोल ही रहे थे कि उसको जगह दूसरा जगह तो काम छोड़ सकती थी, उससे दूसरा काम ही मिल जाता, लेकिन वो क्या बेईमानी का पत्र लेकर नहीं छोड़ना चाहती थी। उसके अंदर साहस और स्वाभिमान का अंबार है। तभी वह मिस्टर खन्ना के केबिन में क्या करती है, जब उसको मिलता है कि आप पर जांच लगने के लिए एक खाता दिया जाता है तो वो क्या करती है, उसे ले करके खन्ना के केबिन में चली जाती है, बोलती है कि सर आपको मैंने तो फोन करके बताया था। लेकिन वो खन्ना क्या करता है, ये मानने से इनकार कर देते हैं। वो बोलते हैं कि हमें लिखित में चाहिए, तुमने लिखित में नहीं दी थी, इसीलिए तुम पर क्या होगी, जो होगा कार्रवाई बैठा जाएगा और तुम पर कार्रवाई होगा। देखिए घूस घुसकर उनकी पिटाई करने के बारे में सोचती, वो सोच रही थी कि अगर होगा तो उसको क्या कर देंगे, पिटाई कर देंगे। वह कर भी सकती थी क्योंकि कर्तव्य पालन बड़ी कर्तव्य पालन में बड़ी शक्ति होती है। लेकिन वो ऐसा नहीं की क्योंकि उसे पता था कि वो बड़ा अधिकारी है और उस पर और जांच बैठाया जाएगा और उसे और परेशान किया जाएगा। इस प्रकार हम लोग कह सकते हैं कि जांच अभी जारी जारी है में ममता कालिया जी ने अपर्णा के माध्यम से स्त्री के संघर्ष को दर्शाया। अपर्णा में स्वाभिमान पन है, उसके साथ ही साथ ही हुआ एक आदर्श संतान व आज्ञाकारी संतान भी कही जा सकती है। इतना लिख दीजिएगा तो आप लोग का हो जाएगा। देखिए, और इसके साथ ही अगर आप इसके बहुविकल्प या वस्तुनिष्ठ प्रश्न नहीं किए हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के उसका भी मैं वीडियो डाल दिया हूँ, उसे देख सकते हैं और कर सकते हैं। और भी जितना भी है दीपदान का मैं कर दिया हूँ, तीसरी कसम उसका भी कर दिया हूँ, तो वो सब भी आप लोग देख सकते हैं। कविता और कहानी का भी लगभग सभी चैप्टरों का मैं जो है सभी पाठों का क्वेश्चन आंसर अपलोड कर दिया हूँ।